सो हेलो एवरीवन, आज एक यूपीएससी के पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक हम डिस्कस करने वाले हैं जिसका नाम है बुद्धिज्म। बुद्धिज्म अगर आपने प्रीवियस ईयर क्वेश्चन देखे होंगे यूपीएससी के तो आपको ये आइडिया तो होगा कि भाई बुद्धिज्म जो है यूपीएससी के पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक है। तो चलिए मैं IAS Social के चैनल पे मैं आप सभी का स्वागत करता हूं। हमारा टेलीग्राम चैनल है IAS Social और यूट्यूब का चैनल भी IAS Social के नाम से, तो दोनों को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा ताकि इसी तरीके के मीनिंगफुल कंटेंट आपको मिलते रहें। तो चलिए शुरुआत करते हैं। तो गौतम बुद्ध के जन्म के स्टार्टिंग की बात करते हैं। तो देखा जाए तो इनका जो जन्म हुआ था ये लुम्बिनी, लुम्बिनी करके एक नेपाल में एक जगह है, वहां पर हुआ था। कपिलवस्तु उस रीजन का नाम था। और अगर हम बात करें कि किस महाजनपद में था तो कोसल महाजनपद में। कोसल महाजनपद ये वही महाजनपद है जहां पर श्री राम का भी जन्म हुआ था। तो पेरेंट्स की अगर हम बात करें तो इनके पिताजी का नाम था शुद्धोधन। शुद्धोधन अगर हम देखें तो शाक्या क्लैन के एक राजा थे, ठीक है, उनके क्लैन का नाम था शाक्या और ये कोसल महाजनपद की कपिलवस्तु रीजन के रियासत के राजा थे, ठीक है। चूंकि सिद्धार्थ गौतम शाक्या क्लैन से बिलोंग करते थे, इस वजह से हम इनको शाक्य मुनि भी कहते हैं। शाक्य मुनि। तो कई बार एग्जाम में क्वेश्चन आ सकता है कि शाक्य मुनि किसको कहा जाता है। फिर देखा जाए तो बायोलॉजिकल इनकी जो मदर थी वो उनका नाम था माया, जिन्होंने इनको जन्म दिया था और जन्म देने के सात दिन बाद ही उनकी डेथ हो गई थी। इस वजह से उनकी जो मौसी थी सिद्धार्थ गौतम की, उन्होंने इनको पाल पोस के बड़ा किया। तो बचपन में इनका नाम था सिद्धार्थ, चूंकि इनको पाल पोस के बड़ा करने वाली माँ का नाम था गौतमी, तो इस वजह से इनका नाम पड़ा सिद्धार्थ गौतम, ठीक है। फिर जब सिद्धार्थ बड़े हुए तो इनकी जो शादी है यशोधरा से हुई। इनकी वाइफ का नाम था यशोधरा, जिनसे इनको एक बच्चा हुआ जिसका नाम रखा गया राहुल। तो ये है उनकी अर्ली लाइफ के बारे में। फिर एक अर्ली लाइफ से रिलेटेड एक काफ़ी इंटरेस्टिंग सा किस्सा है। जब गौतम बुद्ध पैदा हुए, ठीक है, जब गौतम बुद्ध पैदा हुए तो ऋषि जब आए तो उन्होंने भविष्यवाणी करी, या तो एक बहुत महान राजा बनेगा या तो ये एक साधु बनेगा। ये सुनकर जो उनके पिता थे सिद्धार्थ गौतम के, सिद्धार्थ के, वो काफ़ी ज़्यादा टेंशन में आ गए। उनको लगा कि चलो महान राजा बना तो सही बात है, चलो अच्छी बात है, उनका राजपाट आगे चलेगा, उनका वंश चलेगा, लेकिन कहीं वो अगर साधु बन गया तो फिर तो गड़बड़ हो जाएगी। तो इस वजह से सिद्धार्थ गौतम के पिता शुद्धोधन ने प्लान किया कि भाई सिद्धार्थ को इतनी ज़्यादा मटेरियलिस्टिक चीज़ों से घेर देंगे, इतनी ज़्यादा भोग विलासिता से घेर दिया जाएगा कि वो कभी भी राजमहल छोड़कर एक मंक बनने का सोच भी नहीं पाएंगे।
इस वजह से बचपन से ही उनको हर तरीके के दुख से दूर रखा गया, ठीक है। उनको यहाँ तक नहीं पता था कि कौन बूढ़ा आदमी अगर है तो बूढ़ा होता है, बीमार भी पड़ सकता है इंसान, इंसान मरता भी है। इन सब जो रियलिटीज़ हैं, जीवन की जो सत्य है, जो अकाट्य सत्य है, अटल सत्य है, उन सारे सत्य से सिद्धार्थ का कोई भी पाला ही नहीं पड़ा। इन सब चीज़ों से वो पूरी तरीके से इग्नोरेंट थे और पूरी तरीके से वो भोग विलासिता में डूबा हुआ एक बहुत ही ऐश का जीवन जी रहे थे। हालाँकि होनी को कौन टाल सकता है। एक दिन सिद्धार्थ अपने रथ चालक के साथ, अपने रथी के साथ अपने साम्राज्य के भ्रमण पर निकलते हैं। और जब वो साम्राज्य के भ्रमण पर निकलते हैं तो पहले दिन उन्हें एक बूढ़ा आदमी मिलता है, ठीक है, फर्स्ट डे। फिर वो पूछते हैं कि भाई, अपने सारथी से पूछते हैं सिद्धार्थ कि भाई ये कौन है? तो सारथी जवाब देता है कि ये बूढ़ा आदमी है, इसकी उम्र हो गई है इसलिए ये बूढ़ा हो गया है। फिर दूसरे दिन ये एक बीमार आदमी को देखते हैं। सिद्धार्थ गौतम पूछते हैं अपने सारथी से कि ये कौन है? इसने बोला कि ये बीमार है, इसका शरीर, शरीर में कुछ, कुछ तरीके की व्याधियां आ गई हैं, इस वजह से बीमार पड़ गया है। फिर तीसरे दिन जब वो जाते हैं तो देखते हैं कि एक आदमी मरा हुआ जा रहा है, ठीक है, लोग उसकी, उसकी डेड बॉडी को लेकर जा रहे हैं। फिर ये सिद्धार्थ पूछते हैं कि ये कौन है? तो सारथी जवाब देता है ये आदमी मर गया है। तो अब देख सकते हैं कि लेवल ऑफ इग्नोरेंस, इन्होंने कभी भी कोई बीमार आदमी, कोई बूढ़ा आदमी, कोई मरा हुआ आदमी ही नहीं देखा था, ठीक है। तो सिद्धार्थ का मन काफ़ी विचलित होता है कि यार ये तो जीवन काफ़ी कष्ट वाला स-, जीवन है, मैंने तो ऐसा जीवन देखा ही नहीं। आदमी बीमार पड़ेगा इस तरीके से, आ, कपकपाते हुए चलेगा, इतनी ज़्यादा जीर्ण शीर्ण अवस्था में वो हो जाएगा। आदमी बूढ़ा होगा तो भी वही हाल है, आदमी फिर मर जाता है। कितना बड़ी समस्या है ये जीवन की, कितने बड़े सत्य हैं। इससे मैं पूरी तरीके से, आ, अभी तक मेरा इससे पाला ही नहीं पड़ा था, मैं इस तरफ से अज्ञानी था। तो उनका मन काफ़ी ज़्यादा दुखी होता है। फिर एक जब चौथे दिन वो जाते हैं तो चौथे दिन उनको एक साधु मिलता है। जब उस साधु को देखते हैं तो उस साधु के तन पे कोई भी कपड़े नहीं थे, उसका शरीर भी एक तरीके से हड्डी हड्डी हो गया था। फिर भी वो अपने मन, अपने ही आप में खुश था। उसके मन से, उसके चेहरे से एक अलग तरफ तरीके का प्रकाश निकल रहा था, एक जिसको ऑरा बोलते हैं वो निकल रहा था। तो जब सिद्धार्थ गौतम ने उस योगी को देखा तो अपने सारथी से पूछा कि ये कौन है? तो सारथी ने जवाब दिया कि महाराज ये तो एक साधु है। और उसी पल सिद्धार्थ ने ये ठान लिया कि वो भी साधु बनेंगे। और इसी तरीके से जो भविष्यवाणी करने वाले जो साधुओं की जो भविष्यवाणी थी वो सत्य साबित होती है। और एक दिन सिद्धार्थ अपनी पत्नी यशोधरा और अपने बेटे राहुल को राजमहल में ही सोता हुआ छोड़ के घोड़े पर बैठकर अपना सारा राजपाट त्याग कर साधु बनने के रास्ते पर या बुद्ध बनने के रास्ते पर निकल पड़ते हैं। तो ये था उनका स्टार्टिंग का जीवन। फिर अगर हम देखें कि कैसे कैसे उनका, उनकी लाइफ के चार सबसे बड़े कौन से इवेंट हैं। तो देखा जाए तो 29 साल की उम्र में जब सिद्धार्थ ने अपना घर छोड़ा, इस इवेंट को कहते हैं महानिभिष्क्रमण। महानिभिष्क्रमण यानी the great, the great departure. जब वो अपना राजपाट छोड़ के साधु बनने के रास्ते पर निकल जाते हैं, इसको कहा गया है महानिभिष्क्रमण। फिर इवेंट टू है, इनकी लाइफ के ये कुछ खास इवेंट्स हैं। जो इवेंट टू है कि पहली जब वो साधु बनने के लिए जाते हैं, ठीक है, साधु बनने के लिए जाते हैं तो जंगलों में देखते हैं कि बहुत सारे तपस्वी बहुत ही कठिन तप कर रहे हैं। कोई पेड़ पर उल्टा लटका हुआ है, कोई एक पैर पे खड़े होकर तपस्या कर रहा है, कोई बिना खाए तपस्या कर रहा है। तो इसी, इसी स्ट्रैटेजी को उन्होंने भी अपनाया। And initially he try to profess extreme path, बहुत ही कठोर तपस्या करने की कोशिश की, लेकिन धीरे धीरे उनको ये अंदाजा लग गया कि ये भाई ये सही तरीका नहीं है। उनको ये लग गया कि भाई जब मैं भूखा रहता हूँ, ठीक है, जब मैं खाना नहीं खाता हूँ कई दिनों से और मेरे, मुझे भूख लगी होती है, तो मेरा जो मन है वो ध्यान में नहीं लगता है, मेरा ध्यान हमेशा खाने में लगा रहता है। तो जब तक ध्यान नहीं लगेगा, जब तक ध्यान तपस्या में नहीं लगेगा, ध्यान जो है खाने और पीने की वस्तुओं को इमेजिन करता रहेगा, तब तक तो भाई मेडिटेशन नहीं हो सकता, तब तक तो सत्य का पता नहीं लग सकता। जिस सत्य की तलाश में वो अपना घर बार छोड़कर साधु बन के घूम रहे हैं, वैराग्य धारण कर लिया है, वो सत्य तो उनसे अभी भी अछूता है। तो यहाँ पर उनको रियलाइज होता है कि ये जो एक्सट्रीम पाथ है ये सही तरीका नहीं है, और इस वजह से उन्होंने मिडिल पाथ, यानी जिसको कहा गया मध्यम प्रतिपदा, मध्यम प्रतिपदा। मिडिल पाथ का मतलब है कि अवॉइडिंग एक्सट्रीम्स, ठीक है, extreme one, extreme two, middle path, ठीक है, मिडिल पाथ जैसे कि नहीं बहुत ज़्यादा एकदम खाना एकदम आप दबा के खा लीजिए और नहीं आप पूरी तरीके से हंगर पे रहिए, आप बीच का रहिए, थोड़ा खाना खाइए जितना शरीर को उसकी ज़रूरत है। तो इसी को कहा गया है middle path. Avoiding the extremes is called middle path. तो उन्होंने मिडिल पाथ, मध्यम प्रतिपदा का रास्ता अपनाया और फिर 49 डेज तक, ठीक है, 49 डेज तक, 49 दिनों तक लगातार तपस्या करते हुए उन्हें आखिरकार एनलाइटनमेंट मिला, जिसको कहा गया है महापरिनिर्वाणा। Nirvana बोला गया, महापरिनिर्वाणा तो उनकी डेथ को कहा गया है। खैर, उनको Nirvana की प्राप्ति हुई, उनको सत्य की का ज्ञान हुआ और ये सत्य का ज्ञान उनको बोध गया करके एक जगह है बिहार में, वहां पर उनको सत्य का ज्ञान हुआ। फिर तीसरे इवेंट की अगर हम बात करें तो तीसरा इवेंट सत्य को जानने के बाद, निर्वाणा प्राप्त करने के बाद, ज्ञान प्राप्त करने के बाद उन्होंने सबसे पहला अपना जो सेरेमन है वो सारनाथ में दिया। सारनाथ बनारस उत्तर प्रदेश में एक जगह है और इस इवेंट को कहा गया है धर्म चक्र परावर्तन या धर्म चक्र परिवर्तन, जिसका लिटिल मीनिंग होता है turning the wheel of dharma या turning the wheel of law, धर्म चक्र परिवर्तन। अगर आपने देखा होगा तो इस तरीके से व्हील के सिंबल से इसको सिंबलाइज किया जाता है। फिर जो अगला इवेंट है, 80 साल की उम्र में उनका देहांत होता है कुशीनगर में, जो कि उत्तर प्रदेश में जगह है, और कुशीनगर मल्ल महाजनपद, मल्ल महाजनपद में स्थित है और इस इवेंट को कहा गया महापरिनिर्वाणा। ठीक है, तो ये चार इंपॉर्टेंट इवेंट है। Mahanibhishkraman is the first event, second event is, uh, enlightenment nirvana, third is the Dharmachakra Parivartan and fourth is Mahaparinirvana. These are the four, four important events of his life. और इन सारे इवेंट्स को इस तरीके से दर्शाया जाता है। उनके जन्म को लोटस या बुल के सिंबल से दिखाया जाता है, कभी एग्जाम में ऐसा आ सकता है। फिर जब ग्रेट डिपार्चर, जब उन्होंने महल छोड़ा था, उसको, अ, घोड़े से सिंबलाइज करते हैं, क्योंकि, अ, घोड़े की पीठ पर ही बैठकर वो, अ, निर्वाणा, अ, माफ कीजिएगा, जंगल में गए थे। फिर एनलाइटनमेंट की बात करें तो एनलाइटनमेंट को, अ, बोधि ट्री से सिंबलाइज किया जाता है, क्योंकि, अ, पीपल के पेड़ के नीचे ही बैठ के उनको निर्वाणा की प्राप्ति हुई थी। और जो पहला उन्होंने अपना संबोधन दिया था, अपना जो भाषण दिया था, ठीक है, अपना जो प्रवचन दिया था, उसको व्हील से सिंबलाइज किया जाता है। व्हील का जो सिंबल है ये उपनिषदों से लिया गया है, ठीक है। फिर जो उनकी मृत्यु है, जिसको परिनिर्वाणा कहा गया है, उसको स्तूपा से सिंबलाइज किया जाता है, क्योंकि माना जाता है कि स्तूपाज में जो बुद्धा के बॉडी पार्ट्स हैं, जो बॉडी रेलिक्स हैं, वो इन स्तूपाज में गड़े हुए हैं, ठीक है। एक इंपॉर्टेंट स्तूपा है पिपरवा, पिपरवा स्तूपा है आपका सिद्धार्थनगर डिस्ट्रिक्ट उत्तर प्रदेश में। वहां पर ऐसा माना जाता है कि बुद्धा के मरने के बाद उनके शरीर के अवशेषों को दफनाया गया है। चलिए अब टीचिंग्स देखते हैं बुद्धा की, ये इंपॉर्टेंट है। तो बुद्धा के हिसाब से भाई पूरा जो संसार है, ठीक है, एक तरीके से कॉज एंड इफेक्ट के प्रिंसिपल पे काम करता है, यानी कि बेसिकली कर्मा के प्रिंसिपल पे काम करता है। जिस तरीके से हम ऐसा का, जैसा काम किया जाता है, जैसा हम आ, हमारा जो एक्शन है उसका इंपैक्ट पड़ता है। What goes around come, what goes around comes around, जैसा करोगे वैसा भरोगे। तो कर्मा की फिलॉसफी पे विश्वास करने वाली फिलॉसफी है। फिर अगर हम देखें तो दुनिया में वो कहते हैं कि भाई जो हमारी डिजायर है, ठीक है, इग्नोरेंस की वजह से ही डिजायर यानी अभिलाषा का जन्म होता है।
ठीक है, और डिज़ायर से कर्म का जन्म होता है और कर्मा से बेसिकली हमें वापस से पैदा होने के लिए बाध्य होना पड़ता है और उसकी वजह से हमें फिर से दुखों का सामना करना पड़ता है। और अगर हमें इस दुख से मुक्ति पानी है तो सबसे पहले हमें इग्नोरेंस से मुक्ति पानी होगी। ठीक है, चलिए इस चीज़ को मैं समझाने की कोशिश करता हूँ। तो बुद्ध कहते हैं ये जो वर्ल्ड है, बहुत ध्यान से सुनिएगा, वर्ल्ड जो है अनित्य है, यानी कि इम्परमानेंट है। ठीक है, पूरा संसार इम्परमानेंट है, सब कुछ क्षण भंगुर है, जो है कल नहीं रहेगा। लेकिन एक चीज है जो परमानेंट है, वो है दुख। दुख जो है वो परमानेंट है, परमानेंट है, यानी कि अगर आप इस संसार में पैदा हुए हैं तो आपको दुख झेलना ही पड़ेगा। अब चलिए देखते हैं बर्थ। बर्थ यानी कि आप पैदा हुए तो आप दुख झेलेंगे। ठीक है, बुद्ध कहते हैं कि अगर आपका जीवन है तब तक आपको दुख झेलना ही पड़ेगा। और दुख का वजह बताते हैं वो है आपकी डिजायर। दुख की वजह है डिजायर। और डिजायर दो तरीके की होती है, एक होती है फुलफिल्ड डिजायर, एक होती है अनफुलफिल्ड डिजायर। ठीक है, अनफुलफिल्ड डिजायर। और देखिए फुलफिल्ड डिजायर से क्या होगा, ऐसा नहीं है कि आपकी डिजायर फुलफिल होगी तो फिर खत्म हो जाएगा, ऐसा नहीं है। फुलफिल्ड डिजायर से डिजायर नंबर टू का जन्म होगा। ठीक है, और अनफुलफिल्ड डिजायर रहेगी तो वैसे भी आपको दुख झेलना पड़ेगा। ठीक है, दुख झेलना पड़ेगा। और इन डिजायर्स की वजह से ही आप उन डिजायर्स को फुलफिल करने के लिए यू विल बी रीबॉर्न, आपको वापस से जन्म लेना पड़ेगा और आपको वापस से दुख झेलना पड़ेगा। ठीक है, आपको वापस से दुख झेलना पड़ेगा। तो ये एक विशियस साइकिल है, ये एक कुचक्र है। इसलिए बुद्ध कहते हैं कि अगर आपको इस कुचक्र को तोड़ना है तो आपको सबसे पहले आपको अपनी डिजायर्स पर काबू करना होगा। ठीक है, डिजायर्स पर काबू करके ही आप ये cycle of birth and rebirth को तोड़ सकते हैं, क्योंकि जब तक आपके शरीर में, आपके मन में डिजायर रहेगी, चाहत रहेगी, तब तक आप पैदा होते रहेंगे और दुख झेलते रहेंगे। तो इस वजह से डिजायर्स के ऊपर काबू पाना सबसे ज़्यादा ज़रूरी है। और डिज़ायर पे आप काबू कैसे पा सकते हैं? मिडिल पाथ को फॉलो करके। मिडिल पाथ को फॉलो करके अगर आप मिडिल पाथ पे यानी कि मध्यम प्रतिपदा पे चलेंगे तो आप अपनी डिज़ायर्स को बेकाबू कर सकते हैं। और बेसिकली जो बुद्धिज़्म में Nirvana का कंसेप्ट है, Nirvana, इसका मतलब ही है extinguishing the flame of desire. जिस दिन आपके डिजायर्स की जो अग्नि है, जो ज्वाला आपके शरीर में, आपके मन में जल रही है, जिस दिन वो बुझ जाएगी आपको Nirvana प्राप्त हो जाएगा, एक तरीके से आपको मोक्ष प्राप्त हो जाएगा।
समझ में आ रही बात? तो ये डिजायर की बात उन्होंने की थी कि और Nirvana प्राप्त करने के लिए आपको मिडिल पाथ की जरूरत है। ये चार सत्य हैं बुद्धिज्म के, वो आगे मैं डिस्कस करूँगा तो चीजें और बेहतर तरीके से समझ में आ पाएँगी। तो nirvana is basically, in Buddhism nirvana is extinguishing the flame of desire, ठीक है। Nirvana जिसका लिटरली, लिटरल मीनिंग ही होता है blowing out, to blow out, यानी बुझ, बुझ जाना। तो क्या चीज बुझ रही है? बेसिकली आपके मन में जो अग्नि जल रही है, जो ज्वाला जल रही है डिजायर की, जो फ्लेम जल रही है डिजायर की, उसी का बुझ जाना। जैसे ही आपकी वो डिजायर की, आपके मन की जो चाहत वाली आग है, वो जैसे ही बुझेगी, आपके शरीर को, आपके अपने आप को रिबॉर्न होने की, वापस से जन्म लेने की जरूरत नहीं पड़ेगी और आप इस संसार की मोह माया से मुक्त हो जाएँगे। ठीक है, चलिए आगे टीचिंग्स पे देखते हैं बुद्धिज्म की। तो, अ, बुद्धिज्म एक एंटाई वैदिक रिलीजन थी जिन्होंने वेदों की फिलॉसफी को पूरी तरीके से डिस्कार्ड कर दिया था। इसी वजह से इसको हेटेरोडॉक्स, हेटेरोडॉक्स स्कूल भी कहा जाता है या नास्तिक स्कूल ऑफ फिलॉसफी में भी क्लासिफाई किया जाता है। नास्तिक स्कूल ऑफ फिलॉसफी, नास्तिक और आस्तिक का मैंने फर्क बताया था, आप प्लेलिस्ट में जाएँगे तो एक अलग से लेक्चर आपको मिलेगा आस्तिक और नास्तिक फिलॉसफी के ऊपर। तो बेसिकली जो वेदों की फिलॉसफी पर, वेदों की अथॉरिटी पर, वेदों में जो लिखा हुआ है उस पर पूरी तरीके से विश्वास करते थे, उनको कहा गया आस्तिक, उसको कहा गया आस्तिक। और जो वेदों को पूरी तरीके से नकारते थे उनको कहा गया नास्तिक। तो बुद्धिज्म और जैनिज्म जो है वो हेटेरोडॉक्स स्कूल ऑफ फिलोसफी से बिलोंग करती है, यानी कि नास्तिक स्कूल ऑफ फिलोसफी से बिलोंग करती है, जिसके हिसाब से वेद सत्य नहीं है, वेदों में जो लिखा हुआ है वो सत्य नहीं है। ठीक है, अगली बात कहते हैं कि भाई सोल एग्जिस्ट नहीं करती है, अनात्मवाद की बात की थी, अनात्मवाद यानी कि देयर इज नो सोल। फिर तीसरी चीज है वो कर्म की डॉक्ट्राइन पे विश्वास करते थे, यानी कि अगर आप अच्छा कर्म करेंगे तो आपके साथ अच्छा होगा। फिर अगली चीज वो कहते हैं वो रिबर्थ पे विश्वास करते थे। अब सवाल ये आता है कि भाई जब आत्मा एग्जिस्ट नहीं करती है तो रिबॉर्न कौन होता है? तो बुद्ध कहते हैं कि बेसिकली किसी का मरना, किसी का मरना is basically a cause, and this cause will give birth to, give rise to birth, which is basically effect. तो कॉज और इफेक्ट के फॉर्मूले से उन्होंने रिबर्थ की बात की थी। ठीक है, बुद्ध के हिसाब से शरीर के साथ ही आत्मा मर जाती है, सोल डज नॉट एग्जिस्ट। ठीक है, लेकिन रिबर्थ होता है, जन्म होता है, पुनर्जन्म होता है, पर आत्मा का नहीं होता है। आपके अंदर की जो इच्छा है उनका पुनर्जन्म होता है।
जैसे हिंदुइज्म में बोला गया है ट्रांसमाइग्रेशन ऑफ सोल। हिंदुइज्म की फिलोसफी ये कहती है कि भाई आत्मा मरता नहीं है, आत्मा सिर्फ शरीर बदलता है। जो हमारी बॉडी है वो एक तरीके से आत्मा के लिए कपड़ा है। जब ये पुराना हो जाता है तो आत्मा इस पुराने शरीर को छोड़ के, या बीमार हो जाता है तो इस खराब हो गए शरीर को छोड़ के दूसरे शरीर में प्रवेश कर जाती है। ये हिंदुइज्म कहता है। पर बुद्धिज्म इस चीज को नकारता है, बोलता है कि भाई आत्मा नाम की कोई चीज नहीं होती है। हालांकि पुनर्जन्म होता है, लेकिन पुनर्जन्म आत्मा का नहीं होता है, पुनर्जन्म इंसान की दबी हुई इच्छाओं का होता है, डिजायर्स का होता है, जैसा कि हमने पिछली स्लाइड में देखा। ठीक है, फिर अगली बात है कि अहिंसा की डॉक्ट्राइन पर वो विश्वास करने वाली फिलोसफी थी। तो ये चीजें ध्यान रखेंगे, बहुत इंपॉर्टेंट है। फिर अगर हम बुद्धिज्म के चीफ ऑब्जेक्टिव की बात करें तो बेसिकली उसका चीफ ऑब्जेक्टिव है Nirvana प्राप्त करना। अब Nirvana और मोक्ष में क्या फर्क है आगे वाली स्लाइड में देखेंगे। बुद्ध के हिसाब से जो भगवान है, he is not the creator of the universe. ठीक है, बुद्धिज्म एक एग्नोस्टिक रिलीजन है, ध्यान रखेंगे, एग्नोस्टिक रिलीजन। एक होता है कि एथीस्ट रिलीजन जो कहता है कि मतलब एथीस्ट, एक होते हैं थीस्ट, एक होते हैं एथीस्ट। ठीक है, एक होते हैं थीस्ट, एक होते हैं अथीस्ट। एथीस्ट के हिसाब से भगवान नहीं है, थीस्ट के हिसाब से भगवान है। एग्नोस्टिक के हिसाब से भगवान हो भी सकता है और नहीं भी हो सकता है, मतलब they are not sure about it. तो बुद्ध से जब उनके जो शिष्य हैं जब ये सवाल पूछते थे कि महाराज ईश्वर है या नहीं है, तो बुद्ध बस यही जवाब देते थे कि क्या फर्क पड़ता है ईश्वर है या नहीं है, होगा तो भी क्या फर्क पड़ता है, नहीं भी हो तो भी क्या फर्क पड़ता है। ये, ये हमारा सवाल नहीं होना चाहिए, ये हमारे जीवन का कोई उद्देश्य नहीं होना चाहिए कि हम ये प्राप्त करने की, ये सत्य जानने की कोशिश करें कि ईश्वर है या नहीं है। इसके बजाय अगर हमें इस पे फोकस करना चाहिए कि how to live a happy life, how to live a content life, एक सुखी जीवन कैसे जिए, एक संतोष प्रिय जीवन कैसे जिए, संतोषप्रद जीवन कैसे जिए, इसके बारे में बुद्धिज्म में Gautama Buddha बात करते हैं। तो how to live a content life. ठीक है, और जैसा कि मैंने बताया था कि Buddhism did not believe in transmigration of soul. Transmigration of soul का मतलब है कि आत्मा जो है शरीर बदलती है, आत्मा शरीर बदलती है, इसको कहा गया ट्रांसमाइग्रेशन ऑफ सोल। बुद्ध ने इस चीज को नकारा, उन्होंने बोला कि भाई आत्मा नाम की कोई चीज नहीं होती है, बेसिकली पुनर्जन्म होता है लेकिन आत्मा का नहीं होता है, आदमी की दबी हुई इच्छाओं का होता है। ठीक है, इस वजह से बुद्ध कहते हैं कि soul dies with the death of a person. ठीक है, चलिए चलिए फोर नोबल ट्रूथ की बात कर रहे हैं। तो ये चार सत्य, ठीक है, जो चार सत्य हैं, आर्य सत्य इनको हिंदी में बोला जाता है, चार आर्य सत्य। तो पहले बोलते हैं बुद्ध की भाई दुख है, ठीक है, दुख है।
और दुख का दुख का कारण भी है। दुख का कारण क्या है? डिजायर। और दुख को रोका भी जा सकता है, उसका निवारण भी है। दुख है, दुख का कारण है, दुख का निवारण है, ठीक है, दुख का निवारण है। और दुख का निवारण क्या है? बेसिकली दुख का निवारण है कि भाई अगर हम अपनी इच्छाओं का दमन कर दें, ठीक है, इच्छाओं का दमन कर दें। और इच्छाओं का दमन करने के लिए उन्होंने क्या रास्ता बताया? मिडिल पाथ, मिडिल पाथ। तो बुद्ध चार सत्य की बात करते हैं कि भाई दुख है, दुख रहेगा ही रहेगा, एक ये आर्य सत्य है, जब तक आपका जीवन है तब तक आपको दुख झेलना ही पड़ेगा। और दुख का कारण है हमारी डिजायर, हमारी इच्छाएँ। और दुख का निवारण भी है। निवारण क्या है कि भाई अगर हम अपनी इच्छाओं का दमन कर दें, if you are able to overcome our desires, if you are able to triumph over our desires, और फिर वो जीत कैसे हासिल कर सकते हैं? अगर हम मध्यम मार्ग यानी कि मिडिल पाथ अपनाएँ अपने जीवन में। तो ये चार सत्य की बात बुद्ध ने अपने फिलॉसफी में, अपनी टीचिंग्स में, अपने प्रवचनों में अपने शिष्यों से कही। चलिए अगला जो है टॉपिक वो है बुद्धिस्ट लिटरेचर। तो बुद्धिस्ट लिटरेचर में अगर हम देखें तो बुद्ध की के जितने भी प्रवचन थे उनके जीवन काल में उन प्रवचनों को नहीं लिखा गया, ठीक है, बल्कि उनके मरने के बाद उनके शिष्यों ने उनकी फिलॉसफी को डॉक्यूमेंट किया। उसी में आता है त्रिपिटका। त्रिपिटका मतलब का मतलब होता है थ्री बास्केट, ठीक है। ये जो त्रिपिटकाज लिखी गई, थ्री बास्केट, ये पाली भाषा में लिखी गई, ठीक है। तीन त्रिपिटकाज इंपॉर्टेंट है। एक है आपका विनय पिटका। विनय पिटका का मतलब है बेसिकली जितने भी बुद्धिस्ट मंक हैं, जितने भी बौद्ध भिक्षुज हैं, वो संघ में रहने के लिए, यानी कि बुद्धिस्ट संघ को अगर वो ज्वाइन करते हैं तो उनका कोड ऑफ कंडक्ट क्या होना चाहिए, उनका आचरण क्या होना चाहिए, उनकी डेली एक्टिविटी कैसा होना, कैसी होनी चाहिए, उनका बिहेवियर कैसा होना चाहिए, वो क्या कर सकते हैं, क्या नहीं कर सकते हैं, क्या रख सकते हैं, क्या नहीं रख सकते हैं, वो कैसे बात कर सकते हैं, उनका सोने का और जगने का क्या क्रम होना चाहिए, दूसरे के साथ उनका क्या आचरण होना चाहिए, ये सारी चीजें, इंटायर कोड ऑफ कंडक्ट, ठीक है, an advisable behaviour of a Buddhist monk, ये सारी चीजें विनय पिटका में कंपाइल की गई हैं। फिर अगला पिटका आता है सुत्त पिटका। सुत्त पिटका बेसिकली बुद्ध की जो टीचिंग्स है उसको कंपाइल किया गया था सुत्त पिटका में। फिर आता है अभिधम्म पिटका। बेसिकली बुद्ध की जो टीचिंग्स के ऊपर जो फिलोसफिकल डिस्कशन है, एक तो है कि बुद्ध की टीचिंग्स को आपने कंपाइल कर दिया, उसको बोला गया सुत्त पिटका। फिर आता है अभिधम्म पिटका। बेसिकली उन टीचिंग्स का जब फिलोसफिकल एक्सप्लेनेशन है उसको अभिधम्म पिटका में लिखा गया है, ठीक है। तो तीन इंपॉर्टेंट पिटकाज हैं, विनय पिटका, सुत्त पिटका और अभिधम्म पिटका। विनय पिटका कोड ऑफ कंडक्ट के बारे में बात करता है, सुत्त पिटका आपके बुद्धा की टीचिंग्स के बारे में बात करता है, अभिधम्म पिटका जो है फिलोसफिकल मैटर के बारे में बात करता है, ठीक है।
चलिए आगे देखते हैं, बुद्धिस्ट लिटरेचर की बात करते हैं। बुद्धिज्म अगर हम देखें तो जब बुद्धिज्म श्रीलंका में बुद्धिज्म का प्रचार प्रसार हुआ तो इस चीज को बोला गया दीपवंसा। जब बुद्धिज्म श्रीलंका में गया तो श्रीलंका में जब बुद्धिज्म फैला तो उस फिलोसफी को कंपाइल किया गया, एक किताब लिखी गई जिसको नाम दिया गया Dipavamsa. It is basically chronicle of island, ठीक है, दीपवंसा। फिर अगली किताब है Mahavamsa, the great chronicle. Great chronicle basically Buddhism की टीचिंग्स के बारे में और बुद्धिज्म किस तरीके से समाज में फैला उसके बारे में बात करता है दीपवंसा और महावंसा, ये ध्यान रखेंगे। और जैसा कि मैंने बताया बुद्धिज्म से रिलेटेड जो किताबें हैं, जो सबसे पुरानी किताबें हैं, वो पाली भाषा में लिखी लिखी गई और धीरे-धीरे संस्कृत भाषा का प्रयोग होने लगा बुद्धिज्म की किताबों में, ठीक है। संस्कृत में बाद की जो किताबें हैं बुद्धिज्म से संबंधित वो संस्कृत में लिखी जाने लगी। सबसे पहली जो किताबें थी वो पाली भाषा में लिखी गई, ठीक है। जैसा कि एक हम शब्द सुनते हैं प्रकृत, तो प्रकृत कोई भाषा नहीं थी, Prakrit was a generic term, ठीक है। प्रकृत जो है एक जेनेरिक टर्म था, वो सारी भाषाओं को जो नॉन संस्कृत भाषाएं थी, संस्कृत के अलावा जितनी भी भाषाएं इंडियन सब कॉन्टिनेंट में बोली जाती थी उनको एक जेनेरिक नाम दिया गया प्रकृत भाषा। जैसे बुद्ध को देखें तो बुद्ध के जो उपदेश हैं, बुद्ध खुद मगधी भाषा बोलते थे। Gautama Buddha और वर्धमान महावीर दोनों ही मगधी भाषा बोलते थे, ठीक है, दोनों ही मगधी भाषा का प्रयोग करते थे। तो मगधी एक तरीके से प्रकृत भाषा है, पाली भी प्रकृत भाषा में आती है, ठीक है। तो all those non Sanskrit languages which were spoken in Indian subcontinent they are called Prakrit, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं। फिर जैसा कि मैंने बताया था कि बुद्ध जब स्टार्टिंग में तपस्या करने गए, ठीक है, तो उन्होंने बहुत ही एक्सट्रीम पिनांस की शुरुआत की, बहुत ही कठोर तपस्या करने की कोशिश की और एक ऐसा समय आ गया था कि उनका पूरा शरीर जो है हड्डी हड्डी हो गया था। ऐसा लगता था कि मर जाए, अब मरे कि तब मरे, मरणासन स्थिति में पहुंच गए थे। वहां से उनको रियलाइज हुआ कि भाई मिडिल पाथ ही इज द राइट पाथ, मध्यम प्रतिपदा। फिर बुद्ध ने अपनी बातों को लोगों तक फैलाने के लिए रीजंस का इस्तेमाल किया, परसुएशन का इस्तेमाल किया, कोई सुपरनेचुरल पावर्स का यूज नहीं किया, ऐसा नहीं कोई जादू वादू से लोगों को इंप्रेस करने की कोशिश नहीं की। उन्होंने अपनी बात लोगों तक अपनी बात पहुंचाने के लिए, लोगों को इंप्रेस करने के लिए, लोगों को, अ, परसुएट करने के लिए लॉजिक्स और रीजन का सहारा लिया। जैसा कि आपको एक कहानी पता होगी कि एक औरत आती है, फिर उसका बेटा मर गया होता है, फिर वो Gautama Buddha से प्रार्थना करती है कि वो उस, अपने उनके बेटे को, उसके बेटे को जिंदा कर दें। तो Gautama Buddha ऐसा नहीं है कि अपने जादू वादू का इस्तेमाल करके उसके बेटे को जिंदा कर देते हैं। Gautama Buddha उस औरत से कहते हैं कि जाओ भाई एक काम करो, एक किसी भी घर से एक कटोरा चावल तुम भिक्षा मांग के ले आओ, पर कंडीशन ये है कि उस घर में कोई पहले मरना नहीं होना चाहिए, कोई भी पहले मरा नहीं होना चाहिए, होना चाहिए।
ऐसा घर ढूंढो जहाँ पे पहले कोई मरा ना हो। तो औरत जाती है, वो बहुत सारे पूरे कई दिन, दिन भर कई दिन लगाती है, वो हर घर खोज मारती है, पूरे गांव के गांव खोज मारती है, लेकिन उसको कोई ऐसा घर नहीं मिलता जहाँ पे पहले कोई मरा ना हो। तो इससे उस औरत की आंखें खुल जाती हैं, उसको ये अंदाजा लग जाता है कि जो भी पैदा हुआ है उसका मरना निश्चित है। ठीक है, तो ये बात है कि उन्होंने लॉजिक्स और परसुएशन से अपनी बात जनता तक रखने की कोशिश की, किसी भी जादू और सुपरनैचुरल पावर्स का इस्तेमाल नहीं किया। ठीक है, चलो ये सारी चीज़ें मैं ऑलरेडी बता चुका हूँ पिछला जो मैंने बात कही थी। ठीक है, Nirvana क्या होता है ये भी मैं डिस्कस किया था हमने हमने ये भी बात की थी कि भाई जो संसार है वो अनित्य है, ठीक है, इट इज़ इम्परमानेंट, आत्मा नहीं है, अनात्मवाद की बात की थी, और जो दुख है वो इंट्रिंसिक है, it is the permanent reality. ठीक है, इस संसार में कुछ भी, सब कुछ नश्वर है दुख के अलावा। दुख ही ऐसी चीज है कि कभी खत्म नहीं होती। जैसे है ना एक डायलॉग, ये साला दुख खत्म का ही नहीं होता है, वही वाली चीज। फिर बात आती है कि भाई <clears throat> मिडिल पाथ की बात की थी कि अगर दुख से हमें जीवन को जीतना है, अगर हमें सुखी जीवन जीना है, तो हमें सीवियर पिनेंस छोड़ के हमें पाथ ऑफ मॉडरेशन की बात कही थी। ठीक है, फिर उन्होंने एग्नोस्टिक रिलीजन है बुद्धिज्म, वो कहते हैं कि भाई ईश्वर है या नहीं है क्या ही फर्क पड़ता है। तो ये बातें हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं। चलिए आगे देखते हैं। Nirvana की हमने बात की थी कि भाई बुद्धिज्म में Nirvana और हिंदुइज्म के मोक्ष में क्या फर्क है। तो भाई हिंदुइज्म का जो मोक्ष है वो कहता है, बेसिकली दोनों का कंसेप्ट ये है कि इस लाइफ और डेथ, ठीक है, इस जीवन और मरण के कुचक्र से मुक्ति पाना, दोनों का ऑब्जेक्टिव सेम है। ठीक है, जीवन और मरण के इस सर्कल से, ठीक है, मुक्ति पाना, इस कुचक्र से मुक्ति पाना, यही मोक्ष का भी ऑब्जेक्टिव है, यही Nirvana का भी ऑब्जेक्टिव है। लेकिन डिफरेंस ये है कि भाई हिंदुइज्म में मोक्ष का मतलब है कि वंस अ सोल, ठीक है, जब आत्मा यूनिवर्सल सोल से, यूनिवर्सल सोल से जब, यानी कि गॉड के साथ जब रीयूनाइट हो जाती है तो मुक्ति मिल जाती है उसको। यानी कि अगर आप एक बार परमात्मा में विलीन हो गए तो आप वापस से आपका जन्म नहीं होगा। और जब तक आप परमात्मा में विलीन नहीं हो रहे हैं, जब तक आत्मा आपकी परमात्मा में विलीन नहीं हो रही, तब तक वो बार-बार पैदा होती रहेगी, जन्म लेती रहेगी। तो हिंदुइज्म में यह कहा गया कि भाई आत्मा को परमात्मा में मिल जाने को ही मोक्ष बोला गया है। लेकिन बुद्धिज्म में मोक्ष का मतलब है, यानी कि Nirvana का मतलब है कि भाई अगर आपको अपनी इच्छाओं पे अगर मुक्ति मिल जाएगी तो आपको मोक्ष मिल जाएगा, आपको Nirvana प्राप्त हो जाएगा। इच्छाओं पे अगर आपको मुक्ति मिल जाएगी तो आप इस लाइफ और डेथ के कुचक्र से मुक्ति पा लेंगे। तो बेसिकली बुद्धिज्म में triumphing over desire will leads to salvation, In Hinduism reuniting with the Parmeshwar, reuniting with the Brahma will leads to salvation. तो ये एक डिफरेंस है। तो इसका एक, एक और मतलब ये निकल के आता है कि बुद्धिज्म में आप जीते जी मोक्ष प्राप्त कर सकते हैं, Nirvana प्राप्त कर सकते हैं, लेकिन हिंदुइज्म में मरने के बाद ही आपको Nirvana या आपको मोक्ष मिल सकता है। ठीक है, तो ये डिफरेंस है। फिर चलो बुद्धिस्ट संघ के बारे में देखते हैं। तो भाई बुद्ध ने अपनी टीचिंग्स के प्रचार प्रसार के लिए बेसिकली एक तरीके से मिशनरीज की शुरुआत की, मिशनरी एक्टिविटी की शुरुआत की। उन्होंने बौद्ध भिक्षुओं को की एक तरीके से फौज बनाई जिनका काम था कि वो जनता के बीच जाके उनकी टीचिंग्स को, बुद्धिज्म की फिलॉसफी को, बुद्धिज्म की फिलॉसफी को जनता तक पहुंचाए। ठीक है, और इस वजह से उन्होंने शुरुआत की संघ की। ठीक है, Sangha was basically an organization of monk whose responsibility was to proliferate the teachings of Gautam Buddha. और ये जो मंक्स थे इनको भिक्षु का जीवन जीना था। ठीक है, they were supposed to live a life of a mendicant. भिक्षा पर ही वो आश्रित हो सकते थे, इस वजह से इन बौद्ध मंक्स को भिक्षुस कहा गया। और जहां पर ये बौद्ध मंक्स रहते थे उस जगह को कहा गया विहारा। जैसा कि आप पूरे साल तो नहीं ठहर घूम सकते एक जगह से दूसरे जगह, जो बौद्ध भिक्षु थे पूरे साल भर नहीं घूम सकते, क्योंकि कई बार मौसम ऐसा नहीं होता कि भाई कोई घर से बाहर निकल सके। कई बार बहुत बारिश हो रही है, बहुत सर्दी है, मतलब कि क्लाइमेट बहुत ही इनकंड्यूसिव है, इनहॉस्पिटेबल है। तो ऐसे समय में during adverse condition, during adverse climatic condition, Buddhist monks के रहने के लिए जो जगह बनाई गई उसको कहा गया विहारा। ठीक है, उसको कहा गया विहारा। फिर जहां पे बौद्ध मंक्स रहते थे और उनके पूजा करने के लिए प्रेयर हॉल बनाए गए, प्रार्थना स्थल बनाए गए, उनको कहा गया चैत्य। ये दोनों सवाल जो है 2013 में पूछे जा चुके हैं। 2013 में Nirvana के बारे में भी सवाल आया था, Nirvana के ऊपर भी सवाल आया था। चलिए आगे बढ़ते हैं। फिर अगर हम संघ की बात करें तो स्टार्टिंग में सिर्फ पुरुष को ही, पुरुष भिक्षुज ही सिर्फ संघ का हिस्सा बन सकते थे। लेकिन गौतम बुद्ध के एक बहुत ही प्रिय शिष्य थे जिनका नाम था आनंद, और उन्होंने गौतम बुद्ध को परसुएट किया कि वो औरतों को भी संघ ज्वाइन करने के लिए अलाउ करें, परमिशन दें। और गौतम बुद्ध ने उनकी बात मानी and women were also allowed to join these Buddhist sanghas. और बुद्धिस्ट जो फीमेल भिक्षुज हैं, भिक्षुनीज, उनको कहा गया थेरीज। ठीक है, तो मेल मंक्स को कहा गया भिक्षुज एंड फीमेल मंक्स को कहा गया भिक्षुनीज या थेरीज। ये ध्यान रखेंगे।
फिर कई बार हम बुद्धिज्म के बारे में पढ़ते हैं तो जातक जो है, जातक कहानियों का, जातक स्टोरीज, ठीक है, Jataka were basically a kind of stories जो एक तरीके से फोल्कलोर थी, दंत कथा, फोल्कलोर। देखो स्टोरी और फोल्कलोर में फर्क होता है। स्टोरी में बेसिकली ये क्लेम नहीं किया जाता है कि ये कहानी जो है पहले हुई थी, यानी कि ये सत्य कहानी, ठीक है। जैसे कछुए खरगोश की कहानी, ये ऐसा नहीं कहा जाता है कि भाई ऐसा सच में हुआ था, ठीक है। तो ये वो स्टोरी है कछुए खरगोश की कहानी। लेकिन <clears throat> कोई कुछ कहानियां ऐसी होती हैं जिसको कहा जाता है कि भाई ऐसा सच, सच में कभी हुआ था, उन चीजों को कहा जाता है फोल्कलोर। जैसे कि दादा दादी या कभी शादियों के टाइम पे कजन्स इकट्ठा होते हैं तो वो भूत की कहानियां बताते हैं कि एक बार हम ऐसे जा रहे थे जंगल में तो मुझे भूत मिल गया था, ये सारी चीज़ें। तो ये फोल्कलोर है, ये ऐसी स्टोरी है जिसको कहा जाता है कि भाई ऐसा सच में हुआ था, या वो कहता है कि मेरे परदादा जी को भूत ने पेड़ से उठा के पटक दिया था। तो है तो कहानी, लेकिन क्लेम किया जाता है कि भाई ऐसा हुआ था। ऑल्दो ये कह, इस चीज को प्रूव करने के लिए आपके पास कोई साधन नहीं होता, तो इसको कहा गया फोल्कलोर। तो बेसिकली जातक कहानियों में Gautama Buddha के पिछले जन्मों से संबंधित कहानियों को कंपाइल किया गया है, उसको कहा गया है Jataka stories, previous birth of Buddha in the form of poems. फिर एक बुद्ध चरित्र करके एक किताब थी, बुद्ध चरित्र किताब बेसिकली बायोग्राफी थी बुद्ध के जीवन से संबंधित। इसको लिखा था अश्वघोष ने संस्कृत भाषा में, और अश्वघोष जो है कुषाण राजा थे कनिष्क, उनके कोर्ट में ये रहते थे, ठीक है। लगभग अगर आप देखें तो फर्स्ट सेंचुरी बीसी या सेकंड सेंचुरी बीसी के समय में इस बुद्ध चरित्र को लिखा गया। तो बुद्ध चरित्र वॉज, एक ध्यान देने वाली बात यह है कि बुद्ध चरित्र was written after the death of Gautam Buddha, ठीक है, after death of Gautam Buddha. तो ध्यान देने वाली बात है। लिखा था किसने? अश्वघोष ने। भाषा संस्कृत। किसके कोर्ट में थे अश्वघोष? कनिष्क की कोर्ट में। ये कुछ बुद्धिस्ट काउंसिल्स है, इस पे ध्यान दे लेते हैं। तो बुद्धिस्ट काउंसिल थी क्या? तो Buddhist council was basically a kind of summit या काइंड ऑफ कॉन्ग्रीगेशन, एक तरीके से गोष्ठी होती थी which was attended by Buddhist philosophers, scholars, फिर थिंकर्स, फॉलोअर्स ऑफ बुद्धिज्म। ये जितने भी ज्ञानी लोग थे जिनको बौद्ध फिलॉसफी के बारे में थोड़ा बहुत ज्ञान था, वो इन बुद्धिस्ट काउंसिल को अटेंड करते थे। बेसिकली इन बुद्धिस्ट काउंसिल्स में डिस्कशन होता था बुद्धिस्ट फिलॉसफी को लेके, ताकि हम नए नए डॉक्ट्राइंस का जन्म हो सके, ताकि अगर कोई कॉन्ट्रडिक्शन है, अगर लोगों को कंफ्यूजन है बुद्ध की आ, किसी टीचिंग को लेके, किसी ज्ञान को लेके, किसी फिलॉसफी को लेके, किसी कंसेप्ट को लेके, तो उस पर क्लैरिफिकेशन हो सके, उस कॉन्ट्रडिक्शन को दूर किया जा सके। तो ऐसे चार इंपॉर्टेंट बुद्धिस्ट काउंसिल्स ऑर्गेनाइज की गई। पहली जो बुद्धिस्ट काउंसिल है, it was organized around 400 BC at Rajgir. Rajgir जो है बिहार में स्थित है, और राजगीर पहले महाजनपद, जो मगध महाजनपद था, उसकी पहले राजधानी हुआ करता था।
बाद में मगध महाजनपद की राजधानी बना पाटलिपुत्र। ठीक है, तो first Buddhist council was conducted at Rajgir और पैटर्नेज किसने दिया था? अजात शत्रु ने, जो कि हर्यंका डायनेस्टी से बिलोंग करते थे, हर्यंका डायनेस्टी। फिर प्रेसिडेंट थे इसके महाकश्यप, और इसका जो आउटकम निकला तो विनय पिटका, विनय पिटका एंड सुत्त पिटका, ठीक है, ये दो पिटकाज लिखे गए फर्स्ट बुद्धिस्ट काउंसिल के कंडक्ट होने के बाद। फिर सेकंड बुद्धिस्ट काउंसिल कंडक्ट की गई वैशाली में, ठीक है, वैशाली में, और इसको पैटर्नाइज किया था कालाशोक ने, जो शिशुनागा डायनेस्टी के राजा थे। ये जितने भी राजा हैं बेसिकली मगध महाजनपद के राजा थे, शिशुनागा डायनेस्टी। इसको प्रेसिडेंट, इसकी प्रेसिडेंसी थी सावक मनी के पास, और बेसिकली इसकी वजह से जन्म हुआ एक नए सेक्ट का, महासंघिका सेक्ट। ठीक है, महासंघिका सेक्ट का जन्म हुआ, यानी कि Buddhism got divided into two sects, एक था महासंघिका सेक्ट, एक था स्थाविरवादिन सेक्ट। स्थाविरवादिन और महासंघिका सेक्ट का जन्म हुआ सेकंड बुद्धिस्ट काउंसिल में। ये ध्यान देने वाली बात है, सेकंड बुद्धिस्ट काउंसिल में बेसिकली काउंसिल में जन्म क्यों हुआ? क्योंकि महासंघ, कुछ बुद्धिस्ट जो फॉलोअर्स थे उनका मानना था कि भाई बुद्धिस्ट जो मंक हैं वो कुछ मटेरियल पोजीशन रख सकते हैं। ठीक है, पहले तो ये दिया था कि सिर्फ आप कटोरा रख सकते हैं, कुछ कपड़े रख सकते हैं अपने पास, लेकिन कुछ बुद्धिस्ट जो फिलोसफर थे उनका मानना था कि भाई कपड़े और कटोरे के अलावा भी कुछ इंपॉर्टेंट चीजें हैं जो बुद्धिस्ट मंकों को रखने की आज़ादी होनी चाहिए। तो on the question of whether Buddhist monk could have material possession और not, that created division in Buddhism and two sects were born. One was Sthavirvadin sect और एक था महासंघिका। फिर जो तीसरी बुद्धिस्ट काउंसिल अगर हम देखें तो third Buddhist council was conducted at Pataliputra under the patronage of Mauryan ruler name Ashoka, और इसके जो प्रेसिडेंट थे उनका नाम था मोगलीपुत्र टिस्सा, और इसमें एज एन आउटकम अभिधम्म पिटका की रचना की हुई। अभिधम्म पिटका जो कि बुद्धिस्ट फिलोसफी के ऊपर बेस्ड है। बाकी विनय पिटका और सुत्त पिटका मैं आपको बता चुका हूँ। विनय पिटका बेसिकली बुद्धिस्ट संघ के कोड ऑफ कंडक्ट के बारे में है, सुत्त पिटका बेसिकली बुद्धिज्म, बुद्ध, Gautama Buddha की टीचिंग्स के ऊपर बेस्ड है। फिर फोर्थ बुद्धिस्ट काउंसिल देखें तो 72 एडी में इसको कंडक्ट किया गया। इसके जो पैटर्न थे उनका नाम था कनिष्क, इसके जो प्रेसिडेंट थे उनका नाम था वसुमित्र। इसमें दो चीजें इंपॉर्टेंट हुई कि बुद्धिज्म में के दो पार्ट हो गए, महायाना और हिनायना। ठीक है, यही महासंघिका सेक्ट बाद में चल के महायाना बना और यही स्थाविर, स्थाविरवादिन जो सेक्ट है बाद में चल के हिनायना हुआ। तो यहाँ से बुद्धिज्म का फाइनल सेपरेशन हो गया और दो सेक्टों का जन्म हुआ, हिनायना सेक्ट और महायाना सेक्ट। हिनायना और महायाना सेक्ट क्या है ये अगले लेक्चर में आपको बताऊंगा। सारे डिफरेंसेस मैं अगले लेक्चर में हम इसको डिस्कस करेंगे जिससे हमारी कंसेप्चुअल क्लैरिटी हो सके।
तो पहली चीज तो ये हुई कि महायाना और हिनायना सेक्ट का जन्म हुआ, और एक और चीज हुई, महाविभाषा शास्त्र लिखा गया। महाविभाषा शास्त्र, महाविभाषा शास्त्र की रचना हुई, और महाविभाषा शास्त्र किसने लिखा था? वसुमित्र ने। तो ये दो इंपॉर्टेंट आउटकम थी फोर्थ बुद्धिस्ट काउंसिल की, ठीक है। तो ये था बुद्धिज्म के ऊपर लेक्चर। अभी ये बुद्धिज्म का टॉपिक पूरी तरीके से ख़त्म नहीं हुआ है, अभी हम आगे भी एक दो लेक्चर के माध्यम से बुद्धिज्म से रिलेटेड जो इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं उस पर नज़र डालेंगे। तो अगर आपको ये लेक्चर पसंद आया तो do subscribe to this channel and also like and share among your friends. अपने दोस्तों के साथ जरूर शेयर कीजिए एंड, uh, ताकि हम, uh, इस इनिशिएटिव को एक रेवोल्यूशन बना सकें। ये IAS Social का चैनल है जो एक क्राउड फंडेड इनिशिएटिव है जो आपके लिए फ्री है और हमेशा फ्री रहेगा। इस लेक्चर से रिलेटेड जो हैंडआउट है वो आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में telegram चैनल का लिंक मिलेगा, वहां से जाके आप उसको फ्री डाउनलोड कर सकते हैं। तो thank you, thanks for watching, have a nice day.